गाइज एक्सरसाइज 8 में मैंने आप लोगों को एक बाउंस एनिमेशन बनाने को दिया था। आप में से कई लोगों ने वो बनाया, कई लोगों ने गलत भी बनाया। मैं आज के इस वीडियो में सबसे पहले आपको उसका सॉल्यूशन दूंगा और उसके बाद मैं उन सभी लोगों को शाउट आउट दूंगा जिन जिनने इसको सॉल्व किया या चैलेंज एक्सेप्टेड लिखा। आप लोग इस वीडियो को लाइक करके नीचे कमेंट सेक्शन में सिग्मा बैचो भी जरूर लिख देना। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, let's roll the intro. So guys, मैं आ चुका हूँ यहाँ पर अपनी कंप्यूटर स्क्रीन में और मैं यहाँ पर एक नया फोल्डर बनाने वाला हूँ। तो मैं न्यू फोल्डर में जाऊँगा और यहाँ पर वीडियो 51 नाम से एक फोल्डर बना लूँगा, ठीक है। तो जो एक्सरसाइज 8 मैंने आप लोगों को दी थी वो दी थी मैंने आप लोगों को वीडियो नंबर 48 में दी थी। तो मैं एक काम करता हूँ, जो वीडियो नंबर 48 की इंडेक्स डॉट एच टी एम एल है उसको मैं यहाँ पर लेकर आऊँगा और इसके बाद शिफ्ट राइट क्लिक करके मैं यहाँ पर इसको ओपन विद कोड करूँगा। और हाँ, मैं मानता हूँ कहीं ना कहीं कि थोड़ा सा इसमें दिमाग लगने वाली एक्सरसाइज थी ये। तो हाँ, अगर आप लोगों ने इसको सॉल्व कर दिया सही से तो I know कि यार आप लोगों को बहुत अच्छी C S S H T M L आती है। बट अब देखो हमें क्या करना है, इस बॉल को कराना है बाउंस, एक बार ऐसे एक बार ऐसे। तो आप इसमें लगाएंगे दो एनिमेशंस। तो मैं पहला एनिमेशन जो बनाने वाला हूँ वो बनाने वाला हूँ की फ्रेम्स का इस्तेमाल करके एनिमेट एक्स के नाम से, ठीक है। और जो दूसरा बनाऊंगा वो बनाऊंगा एनिमेट वाई के नाम से। और मैं यहाँ पर भी फ्रॉम लगाऊंगा और यहाँ पर मैं लगाऊंगा टू, तो कहाँ से कहाँ तक जा रही हैं, क्या-क्या चीज़ें, ये मैं यहाँ पर लिखूंगा, ठीक है। तो मैंने एक एनिमेशन बनाया एनिमेट एक्स, एक मैंने बनाया एनिमेट वाई। एनिमेट एक्स में मैंने किया लेफ्ट 0 से लेके लेफ्ट 100% तक, और एनिमेट वाई में मैं करूँगा बॉटम 0 से बॉटम 100% तक। तो अगर मैं यहाँ पर एनिमेशन लगाऊँ और मैं यहाँ पर लिखूँ कि मैं सिर्फ एनिमेट एक्स को देखना चाहता हूँ कि कैसा है, और मान लो मैं 3 सेकंड लिख देता हूँ कि यार मैं 3 सेकंड तक जो है इसको लगाना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा कि इसको मैं, और मैं इसको लीनियर लिखूँगा और लीनियर के साथ साथ मैं इसको चाहूँगा कि ये इनफाइनाइट टाइम्स जो है रिपीट करे, ठीक है। तो अभी मैं आपको ये एनिमेशन दिखाऊँ तो ये देखो कुछ इस तरह से ये रिपीट करता रहेगा, ठीक है। तो ये ऐसे ऐसे जाता रहेगा और ये रिपीट होता रहेगा। अब मैं इस एनिमेशन को हटा दूंगा और मैं कहूँगा यार अब मुझे चाहिए बिल्कुल ऐसा ही एनिमेशन, लेकिन मुझे चाहिए वाई में, ठीक है। अब जो वाई वाला एनिमेशन होगा ना उसको मैं ईज आउट करूँगा, लीनियर नहीं करूँगा, क्योंकि जब बॉल जाती है ना मैं ईज आउट करूँगा। जब बॉल को आप ऊपर की तरफ फेंकते हो तो वो ईज आउट करती है, ठीक है। और मैं इसका टाइम भी थोड़ा कम कर दूंगा ताकि बॉल बाउंस करे। मैंने एनिमेट वाई किया, 1 सेकंड किया, ईज आउट किया, इनफाइनाइट किया, और मैं इसको ऑल्टरनेट भी करूँगा ताकि ये एक के बाद एक चलता रहे, ठीक है। और अभी मैं यहाँ पर देखता हूँ तो ये देखो इस तरह से बाउंस हो रही है बॉल। मैंने इसको ऑल्टरनेट कर दिया, ठीक है, एक बार पीछे एक बार आगे, एक बार पीछे एक बार आगे। और ये ईज आउट वाला जो फंक्शन है बिल्कुल उसी तरह से देखो ऐसे जाती है। देखो ईज आउट का क्या मतलब होता है कि बाहर के टाइम पर स्लो हो जाती है, और ऑल्टरनेट करने से क्या होगा कि वैसे ही आएगा जैसे कि ये गया था, ठीक है। तो ये बॉल इस तरह से बाउंस कर रही है और बस मुझे कुछ नहीं करना है, अब दोनों एनिमेशन को एक साथ लगा देना है, दैट्स अबाउट it. तो मैं इसको करूँगा अनकमेंट और यहाँ पर लगाऊंगा कॉमा, कॉमा लगाकर मल्टीपल एनिमेशन लगा सकते हैं, और ये लो बाउंस हो गई बॉल हमारी। देख रहे हो आप लोग, बिल्कुल रियलिस्टिक बन गया ये बॉल बाउंस होती हुई, ये देख रहे हो आप लोग, ये देखो।
और ये देखो बॉल बाउंस हो रही है, ठीक है। तो यही बनाना था हमको। अगर आप चाहते हो कि एक बार बाउंस हो, दो बार बाउंस हो, कितनी बार बाउंस हो, तो भाई थोड़ी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। प्रोजेक्टाइल मोशन का मेरा एक वीडियो है, खैर छोड़ो उसको, देख सकते हो आप चाहो तो, लेकिन छोड़ो अभी उसको, प्रोजेक्टाइल मोशन को छोड़ देते हैं। और ये बहुत ही सिंपल सी चीज़ है यार, अगर आप लोगों को फिजिक्स आती है तो। अगर आपको फिजिक्स नहीं आती है तो आप लोगों के लिए थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है, बट अगेन यार एनिमेशन आपने सीखे, ईज आउट का मतलब सीखा, ऑल्टरनेट किया एनिमेशन को, वाई में अलग से लगाया, एक्स में अलग से लगाया, मुझे नहीं लगता अगर फिजिक्स आपको नहीं आती तब भी कोई दिक्कत आपको होगी। अब मैं क्या करूँगा, आप लोगों को दूंगा शाउट आउट, जिस जिसने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया है मैं उसको शाउट आउट देने जा रहा हूँ, और मैं उसके लिए खोलूँगा वीडियो को और उसमें जिस जिस लोगों ने कमेंट किया है उसको मैं शाउट आउट देने वाला हूँ। और उसी के साथ साथ आ, मैं एक काम करता हूँ कि अपना ये बंद कर देता हूँ ताकि दिखे आप लोगों को शाउट आउट जब मैं दूँ तो। यार ऋषभ को शाउट आउट, लेकिन भाई अटेम्प्ट भी करना होता है, सिर्फ सॉल्यूशन लिख के नहीं जाना होता है। इसके बाद जुबैर खान को शाउट आउट, फिर ऋषभ ने लिख दिया चैलेंज एक्सेप्टेड, हैरी दोहाले को शाउट आउट, फिर यश नागराले को शाउट आउट, अर्पित को शाउट आउट, आमिश को शाउट आउट, हिना नाज को शाउट आउट, फिर वाई विवान्या विवान यादव को शाउट आउट, नवनीत को शाउट आउट। एक्चुअली ये यूज़र नेम्स लिखे हुए ना तो स्पेसेस भी नहीं है इसमें, इसलिए पढ़ने में मुझे प्रॉब्लम हो रही है यहाँ पर बहुत ज़्यादा, बट that's fine यार, शाउट आउट मिलेगा सबको। जमील को शाउट आउट, उज्जवल को शाउट आउट, सोलो को शाउट आउट, स्टॉर्म को shout out, the great Naved Khan को शाउट आउट, सैरेक्स को शाउट आउट, जय को शाउट आउट, कोड विद क्रिश को शाउट आउट, हर हर महादेव को शाउट आउट, जमील को shout out, the great Naved Khan, Ali Hamza, Storm X plays, user DC, इनका नाम जो भी है, उप्स मैंने क्लिक कर दिया, अमन कुमार को शाउट आउट मिल गया, मुझे फिर से करना पड़ेगा sort, नीचे आना पड़ेगा दोबारा से।
Transition and
आता हूँ यार, आता हूँ। टेक गेमिंग विद नितिन को शाउट आउट, माधव को शाउट आउट, आमिश को शाउट आउट, एमवीबी को शाउट आउट, फिर इसके बाद अब्दुल को शाउट आउट, विशाल को शाउट आउट, साबिर पठान को शाउट आउट, सिंपली को शाउट आउट, कोडर को शाउट आउट। अब इस एक्सरसाइज में मैंने ये देखा बहुत कम लोगों ने सॉल्व किया है, तो दैट्स नॉट अ प्रॉब्लम यार। आप लोग इसका सॉल्यूशन को समझो और दोबारा से री अटेम्प्ट करो। आप कोशिश ये करो कि एक दूसरी तरह का सिमिलर एनिमेशन बनाने की कोशिश करो। बहुत सारी चीज़ें की जा सकती हैं, आप लोग जो है उसको कर सकते हो एंड आप लोगों की जो है स्किल्स ही बढ़ेंगी ये करोगे तो। सो आई होप कि आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आ गया और आप लोग क्लियरली समझ गए किस तरह से एक्स और वाई में एनिमेशन को एक साथ लगाकर हम इस तरह के एनिमेशन को अचीव कर सकते हैं। सो, अगर आप लोगों ने अभी तक Sigma Web Development Course की playlist एक्सेस नहीं करी है तो आप इसको एक्सेस ज़रूर कर लें। Playlist में वन मिलियन व्यूज़ ऑलरेडी हो चुके हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। आप लोग यहाँ क्लिक करके बुक मार्क करें, यहाँ पर क्लिक करके सेव करें। और जैसे कि आप लोगों का फीडबैक आ रहा है, बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि यार सिग्मा कोर्स हमें पहले क्यों नहीं मिला, हमने तो ये खरीद लिया वो खरीद लिया। तो यार मैं आपको बता दूं कि मैंने इसको बनाया ही ये चीज़ दिमाग में रख के है कि this is going to be the best course for web development. चाहे आप इसको आज से सालों बाद भी क्यों ना देखो, फ्रंट एंड मुझे नहीं लगता उतनी चेंज होगी and this is going to be the best course out there. और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये वो लोग बोल रहे हैं जिन्होंने फीडबैक दिया, जिन्होंने इस कोर्स को करा। और एक और बात मैं आप लोगों को बता दूँ, मैं ज़्यादा कोर्स की तारीफ़ नहीं करूँगा क्योंकि The course speaks for itself और the best is yet to come. अभी भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि मैं अभी इसमें ऐसी डालने वाला हूँ जो कि आप लोगों को इस कोर्स की वर्थ को बताएंगी। फ्री कोर्स है तो हल्के में प्लीज़ मत लेना। uh, मैं बहुत सारी चीज़ें इसमें ऐड करूँगा। एंड मुझे पता है लास्ट वाले वीडियोस में व्यूज़ बहुत कम हैं जो नीचे के वीडियोस हैं, बट मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैं उतनी ही एनर्जी लगाऊंगा। इनफैक्ट मैं और ज़्यादा एनर्जी लगाकर इस कोर्स को दी बेस्ट कोर्स बनाने वाला हूँ। तो मेरी ये बात याद रखना आप लोग, ज़्यादा मैं कुछ बोलना नहीं चाहता इस बारे में। टाइम विल टेल कि आप लोगों को ये कितना अच्छा वेब डेवलपमेंट सिखा देगा। और मेरा तो गोल यही रहेगा कि यार आपको जॉब रेडी बनाना है, ठीक है। और मैं चाहता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको एक्सेस करके फ्री में जॉब रेडी बने। With that said, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.